शिशु संगोपन संस्था संचालित savita ramesh phirodia prashala, विषय हिंदी, कक्षा छठी, कविता का नाम है नदी कंधे पर। निर्मिति श्री शेख बीजी। कविता का नाम है नदी कंधे पर, कक्षा छठी। बच्चों, यह कविता कल्पना पर आधारित है। कवि कल्पना करते हैं कि यदि हम नदी को कंधे पर उठाकर अपने घर ले आते तो कैसा आनंद होता। यह कल्पना कवि ने की है। इस कविता के कवि है प्रभुदयाल श्रीवास्तव जी। इन्होंने एक नदी के प्रति बाल मनोभाव को व्यक्त किया है कि नदी क्या है। बच्चों, आप लोगों को पता है या नहीं मुझे मालूम नहीं, मगर नदी को जीवनदायिनी कहा जाता है। जीवन देने वाली नदी। नदी के इतने फायदे हैं। नदी तट पर रहने वाले लोग, प्राणी है, पक्षी है, जानवरों को पीने का पानी, किसानों के लिए खेती के लिए पानी, ऐसी इस उपयुक्त नदी को जीवनदायिनी कहा जाता है। और कवि प्रभुदयाल जी ने इस कविता में नदी का महत्व और एक कल्पना के रूप में नदी का जो आनंद मिलेगा इसका वर्णन इस कविता में किया है। बच्चों, आप देख रहे इस चित्र में नदी का चित्र है। नदी बारिश होने के बाद बारिश का पूरा पानी धीरे-धीरे इकट्ठा नदी में होता है। नदी प्रवाहित होती है और इस नदी का पानी पीने के लिए, जानवरों के पीने के लिए, पक्षी सभी को पीने का पानी देने का काम नदी करती है। नदी तट पर, नदी के किनारे पे रहने वाले लोग, किसानों भी खेती के लिए पानी का उपयोग करते हैं। पानी को जीवन कहा है और नदी को जीवनदायिनी कहा है, जीवन देने वाली नदी कहा है। बच्चों, नदी का हमारे जीवन में अनन्य साधारण महत्व है। नदी सबके लिए उपयुक्त है। तो पहले पैराग्राफ देखते हैं बच्चों। अगर हमारे बस में होता नदी उठा कर घर ले आते, अपने घर के ठीक सामने उसको हम हर रोज बहाते, उसको हम हर रोज बहाते, कूद कूद कर उछल उछल कर हम मित्रों के साथ नहाते, हम मित्रों के साथ नहाते।
बच्चों, इसका अर्थ देखो, बस यानी वश, यदि मेरा बस चलता, मेरा वश चलता, तो कवि कहते हैं कि मैं नदी को मेरे कंधे पे उठाता और मेरे घर के सामने ले आता और मेरे घर के सामने ही उसे बहाता। बहाना यानी बच्चों नदी को प्रवाहित करना। और फिर नदी को मेरे घर के सामने लाने के बाद कवि कहते हैं कि मैं मेरे मित्रों को बुलाता, मित्रों के साथ बहुत देर तक नदी में नहाता, उछलता कूदता, मस्ती करता। उछलना, कूदना, मस्ती करना, मौज करना, और मैं इसका आनंद लूटता। इस पंक्तियों में कवि ने हमें बताया है कि मैं नदी को उठाकर मेरे घर के सामने लाकर उसे वही प्रवाहित करता और वही उसके पानी में नहाने का आनंद लेता। कभी तैरते कभी डूबते, इतराते गाते मस्ताते, नदी आ गई चलो नहाने, आमंत्रित सबको करवाते, सभी उपस्थित भद्रजनों का नदिया से परिचय करवाते, नदिया से परिचय करवाते, अगर हमारे मन में आता झटपट नदी पार कर जाते, अगर हमारे मन में आता झटपट नदी पार कर जाते। बच्चों, इसका अर्थ समझ के लो। तैरना, तैरते हैं हम पानी में, स्विमिंग करना। भद्र, भद्र यानी सज्जन, और आमंत्रित शब्द आया है। आमंत्रित यानी जिन्हें बुलाया गया हो, जिन्हें हम न्योता देते हैं, उन्हें कहते हैं आमंत्रित। परिचय करवाना, एक दूसरे से परिचय करवाना। तो बच्चों, इसका अर्थ सुनो कि हम कभी भी जब हमारा दिल चाहे नदी में देर तक तैरते, क्यों? तो नदी हमारे घर के सामने ही है। कभी डुबकियां लगाते, कभी पानी पर तैरते, खूब मस्ती करते, गाने गाते हम लोग। फिर कवि कहते हैं मैं मेरे जितने परिचित लोग हैं, मेरे दोस्त हैं, उनको मैं आमंत्रित करता, उनको न्योता देता। क्या न्योता दे रहे हैं कवि, सुनो बच्चों, कि नदी मेरे घर के पास आ गई है, चलो आप सब लोग चलो नहाने के लिए। ऐसा न्योता मैं सभी को देता। और जितने भी लोग मेरे बुलाने पर वहां आते, उन सभी सज्जन लोगों का मैं नदी से परिचय करवाता। जब कोई हमारे घर में मेहमान आता है तो हम एक दूसरे का परिचय करवाते हैं। वैसे कवि कहते हैं मेरे सभी सज्जन लोगों का, मित्रों का मैं नदी से परिचय करवाता। और जब भी मेरा मन करे कि नदी को पार करना है तो मैं तुरंत पार कर लेता।
खड़े खड़े उस पार नदी के मम्मी मम्मी हम चिल्लाते, शाम ढले फिर नदी उठाकर अपने कंधे पर रखवाते, अपने कंधे पर रखवाते, लाए जहाँ से थे हम उसको जाकर उसे वही रखाते, जाकर उसे वही रखाते। बच्चों, इसका अर्थ सुनो। कवि कहते हैं कि नदी के उस पार खड़े होकर मैं जोर जोर से अपनी माँ को आवाज लगाता, चिल्लाता। क्या कहकर चिल्लाता? मम्मी मम्मी कहकर मैं माँ को चिल्लाता। और जब शाम ढले, आपको पता है कि शाम, जब शाम रात में बदलने लगती है, अंधेरा होने लगता है, तो मैं मेरे मित्रों की सहायता से, मित्रों की मदद से फिर से उस नदी को अपने कंधे पर उठाता और जहां से मैंने नदी को सुबह ले आया था उसी जगह पर मैं उस नदी को दोबारा रख के आता। दिन भर नदी में मौज मस्ती करूंगा। जब शाम ढलने लगे, रात होने लगे, तो मैं मित्रों की मदद से नदी को और एक बार कंधे पे उठाता और जहां से मैंने नदी को लाया था उसे वही मैं रख के आता। तो देखो बच्चों, इतनी सुंदर कल्पना की है कवि ने, प्रभुदयाल श्रीवास्तव जी ने, कि मैं नदी को कल्पना की कि नदी को कंधे पर उठाऊंगा, घर के सामने लाऊंगा, आनंद लूंगा, मित्रों के साथ खेलूंगा और शाम में दोबारा उसको मैं उसकी जगह पर रख के आऊंगा। अतिशय रोचक और मनोरंजक यह कविता कल्पना पर आधारित है। बच्चों, आखिर में आपको यह स्वाध्याय छुड़ाना है, कविता को गाना है, कविता को अपने नोटबुक में लिखना है और यह दिया गया स्वाध्याय आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। स्वाध्याय क्या है बच्चों? काव्य पूर्ति करो। तो रिक्त स्थान आपको किताब में देखकर वह काव्य पंक्ति को पूर्ण करना है। धन्यवाद बच्चों।